भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विभिन अंतराश्य दौरों पर जाते हैं बैटकों और भविश्यों की योजनाओं के लिए जहां कुछ लोग इसे गलत और पैसे की बरबादी कहते हैं वहीं कुछ का कहना है कि इसे भारत को बहतर संबंद विकसित करने में मदद मिलती है ये लोगों के अलग-अलग विचार है प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था कि वह भारत और योरोप के बीच संबंदों को मजबूत करने के लिए तीन दिवसियों योरोप दौरे पर जाएंगे उन्होंने यह भी कहा था कि दौरे के दौरान वह यूक्रेन पर रूस के आकरमन पर ततस्त्य रुक अपनाएंगे कल 2 मैं 2022 को प्रधानमंत्री मोदी ने आखिरकार अपना दौरा शुरू किया और बर्लिन जर्मनी के लिए उडान भरी जर्मन चैंसलर और स्कॉल्स जो भारत के प्रधानमंत्री की तरह है ने बर्लिन में उतरने पर प्रधानमंत्री मोदी का स्वागत किया मोदी ने चांसलर और स्कॉल्स के साथ बातचित की और दोनों नेताओं ने दोनों देशों की बड़ी कंपनियों के सीई-ओ से भी मुलाकात की जर्मनी में रह रहे भारतियों ने बर्लिन के होटल एडलॉन केमपिस की में प्रधानमंत्री मोदी का स्वागत किया लोगों ने तालिया बजाई और वंदे मातरम और भारत माता की जय के नारे लगाएं प्रधानमंत्री मोदी लोगों के बीच चले बच्चों वह उनके अभिभावकों से मुलाकात की जर्मनी में भारतियों को संबुन्दित करते हुए उन्होंने कहा रूस यूक्रेन युद में जीतने या हारने का कोई फाइदा नहीं है मैं शान्ती के पक्ष में हूँ क्योंकि यह सिर्फ दोनों देशों के नागरिकों को भुगतना पड़ता है यह देखकर दिल दहल जाता है इसलिए मुझे शान्ती पसंद है दो मैं को जर्मनी में बैठक पूरी करने के बाद आज 3 मैं 2022 को मोदी ने डेन्मारक की राज़दानी कोपनेगन की यातरा की जहां उन्होंने भारत डेनमारक संबंदों के बारे में प्रधानमंत्री मैट फ्रेडिक्सन के साथ बैठक की मोधी ने वहां रहने वाले भारतियों नागरिकों से भी बातचित की। उन्होंने दूसरे भारत नॉर्डिक समित में भाग लिया। जहां डेन्मार्क के प्रधानमंत्री और चार अन्य योरोपी देशों के प्रधानमंत्री शामिल थे। जैसे नॉर्वे, स्वीडन, फिनलेंड और आइसलेंड समित भारत के साथ इन देशों के बहतर संबंदों के लिए है। इसके बाद प्रधानमंत्री मोधी को भारत लोटना था लेकिन फिर फ्रांस जाने का फैसला किया। यह दूसरे कारे क्राइम में फिर से चुने जाने के लिए फ्रांससी राष्ट्रपति, इमाणियोल मक्रॉन को व्यक्तिकत रूप से बढ़ाय देने के लिए था। और साथ ही दोनों देशों के बीच व्यापार संबंधों को सुनिशित करने के लिए बात्चित करने के लिए था। इसके बाद प्रतानमंत्री मोधी वापस भारत लोटेंगे। क्या आपको लगता है कि प्रतानमंत्री मोधी का योरोप दौरा भविश्यों में फाइदेमंद और उप्योगी होगा या यह बेकार है। हमें कमेंच में बताइए।